Hello friends, welcome back once again. आज का दिन आपका कैसे था? सुबह को जो एनालिसिस दिया था पुट के बारे में, क्या वो सही आपको पता चला? आपने पैसे कमाए नहीं कमाए? आप कमेंट करके बताना, क्योंकि अगर आप देखोगे पूरे दिन में सिर्फ एक एनालिसिस बनाया था और एक हिंट दी थी कि अब वो हिंट क्या थी, अगर 17,103 के ऊपर मार्केट जाएगा तो अच्छा खासा बुलिशनेस आएगा, बट वो कोई भी ट्रेड के डिटेल्स नहीं दिए थे और सुबह को जो पुट दिया था that worked fantastic. तो ये आज का जो हमने एनालिसिस दिया था या हेल्प करने की कोशिश की थी, उससे क्या आपने पैसा कमाया नहीं कमाया, डेफिनेटली मैं आप मुझे कमेंट करके बताना। और यहाँ पे और एक इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं बताने वाला हूँ, कुछ नया आने वाला है आज। तो ये आप देखोगे ना, यहाँ पे आप प्लेलिस्ट है how to do swing trading, जहाँ पे ऑलमोस्ट दो चैप्टर्स ऑलरेडी अपलोडेड है। आज 10 बजे ये नया चैप्टर आने वाला है और ऐसे ही ये सीरीज में 3, 4, 5, 6 बहुत ही जल्दी आने वाले हैं। ये सीरीज को देखना मत भूलना, how to do swing trading, क्योंकि यहाँ पे आपको एक अच्छा खासा एनालिसिस, स्ट्रैटेजी, कैसे मीन स्टॉक्स को सिलेक्ट करना है, मैन्युअली कैसे सिलेक्ट करना है, ये सब कुछ डिटेल में डिस्कस किया जाएगा। तो भले आपको स्विंग ट्रेडिंग आता होगा, बट स्टिल मैं कहूँगा ये पूरी सीरीज छः चैप्टर्स की देखना मत भूलना। It will be very very interesting और बहुत सारे डिटेल में कंसेप्ट समझाए हैं जो आपको मज़ा आएगा। Coming back to the main concept, जो नहीं जानते हैं, मेरा नाम Tushar Ghone है। हर शाम मैं आता हूँ nifty bank nifty का एनालिसिस लेके, और अगर आपको बहुत सारे इंट्राडे एनालिसिस के डिटेल्स चाहिए nifty में, कभी bank nifty में, तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल की लिंक दी है, उसको बिल्कुल भी मत भूलना ज्वाइन करने के लिए। और अगर बहुत सारे फ्री स्टॉक मार्केट कोर्सेज चाहिए तो Tushar Ghone app Playstore और एप्पल में देखना मत भूलना, क्योंकि दोनों जगह पे गूगल और एप्पल पे ऐप आ चुका है। And with this let us quickly start with Nifty और banknifty analysis, और एक छोटा सा व्यू मैं एस एन पी के बारे में भी देना चाहता हूँ। एंड फाइनली मैं यहाँ पे कुछ भी टिप्स और एडवाइजरी नहीं दे रहा हूँ, whatever I am doing it's purely for educational purpose. Let us quickly start with our analysis. अब यहाँ पे अगर आप देखोगे ना, तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम एस एन पी करेंगे। और आपको याद होगा मैंने लास्ट टाइम भी कहा था कि यहाँ पे एस एन पी अच्छा खासा एक बाउंस बैक दे सकता है। अब आप बोलोगे कि मीन्स ये आपको कैसे पता चला या आपने किस कारण टेलीग्राम में कहा कि nifty के पुट्स होल्ड करना थोड़ा सा रिस्की हो सकता है क्योंकि मार्केट गैप अप या ऊपर जाने के चांसेस है। तो सबसे पहले क्या, तो मैंने एस एन पी भी ध्यान रखा था और मुझे मालूम था कि एस एन पी ऑलमोस्ट एक सपोर्ट के नज़दीक है, तो वहाँ से थोड़ा तो बाउंस बैक देगा, जिसके कारण इंडियन मार्केट भी चाहिए तो पहले ऊपर ओपन होगा फिर नीचे जाएगा, बट डायरेक्टली नीचे ओपन होने के चांसेस कल थोड़े से कम है। This was the reason. And S N P यहाँ पे अगर आप देखोगे ये कुछ भी बुलिशनेस नहीं दिखा रहा है। This is not a bullishness. Bullishness तब दिखाएगा जब मुझे कुछ इस तरीके की कैंडल दिखेगी। This is called bullishness. ये क्या दिखा रहा है, तो ये रिट्रेसमेंट दिखा रहा है। इसका मतलब क्या है, तो थोड़ा सा रिट्रेस होगा, वापस नीचे आएगा। तो don't confuse retracement with trend reversal. बहुत ही थिन लाइन है जहां पे बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। ओके, एस एन पी का कंसेप्ट क्लियर हो गया। अब nifty का कंसेप्ट देखेंगे, nifty क्या हमें जलवा दिखाने वाली है, आइए वो देखते हैं। आज देखोगे 1.8% गिरा, बट ट्रेडर्स के लिए it was a heaven, like इतना मज़ा आया ट्रेडिंग करने के लिए, आप बिलीव नहीं कर सकते हो। बड़े बड़े कैंडल्स फॉर्म हो रहे थे शाम को भी, मीन्स दोपहर को भी और सुबह को भी। And as a trader really enjoy when market starts falling. Okay, अब यहाँ पे कुछ चीज़ मैं बताना चाहता हूँ। देखो यहाँ पे क्या है ना कि एक अच्छा खासा गैप है, ओके, और जैसे ही ये जो सपोर्ट था उसको तोड़ के मार्केट नीचे जा रहा था, राइट, तो नॉन स्टॉप गैप क्लोज होना चाहिए था, बट ऐसा नहीं हुआ। तो ये सबसे फ्रस्ट्रेटिंग चीज़ थी क्योंकि गैप अगर प्रॉपरली क्लोज नहीं हुई तो सपोर्ट की तरह एक्ट करती है। तो ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है जो हमें पता चली। सेकंड, अगर आप देखोगे ना, छोटी-छोटी चीज़ें हैं बट हमें ध्यान देना है। आप यहाँ पे देखोगे तो सडनली बाउंस बैक आ गया 15 मिनट्स में। ओके, अब कल अच्छा खासा लॉन्ग कब जाना है, डेफिनेटली जब मार्केट समझो स्ट्रेट अवे 17,200 के ऊपर गैप अप हुआ, सस्टेन हो गया, या आप 15 मिनट्स में कोई इस तरीके की कैंडल देख रहे हो, तब मैं कहूँगा आप बिंदास लॉन्ग जाओ, आप जाओ लॉन्ग, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। एटलीस्ट मैं कहूँगा 17,350 तक के आसपास, भले इतना पावरफुल नहीं बट थोड़ा सा रुक के, थोड़ा सा ऊपर जाके, थोड़ा सा रुक के ये लेवल दे देगा मार्केट।
ओके, कब? जब 17,200 के ऊपर मार्केट जाएगा, 15 मिनट्स में एक फुल बॉडी कैंडल क्लोज होगी। बहुत इंपॉर्टेंट है फुल बॉडी कैंडल, जब मैं कहता हूँ पूरी की पूरी कैंडल बनना, क्योंकि जहाँ पे फुल बॉडी कैंडल बनती है वहाँ पे अच्छा खासा फॉलोअप बनता है। ओके, अब ये तो मैंने लॉन्ग की बात कर दी, शॉर्ट में क्या हो सकता है? शॉर्ट में थोड़ा सा ध्यान देना कि सत्रह हज़ार दो सौ के ऊपर ही आप बड़े लेवल के लिए कॉल खरीद सकते हो। शॉर्ट में क्या होगा कि भले मार्केट थोड़ा सा ऊपर जाएगा बट यहाँ से फट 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 नीचे आएगा और अब के बार I want market to break sixteen nine eighty. Okay, तो बड़ा ट्रेड कब बनता है? आइदर सिक्सटीन नाइन एटी के बाद अगर 15 मिनट्स की कैंडल क्लोज हुई तो सबसे पहला ट्रेड बनेगा सिक्सटीन नाइन ट्वेंटी का, लेवल्स के साथ दिखा रहा हूँ। और सेकंड, अगर सिक्सटीन नाइन ट्वेंटी भी कॉन्फिडेंटली तोड़ दिया तो स्ट्रेट अवे आप हैरान हो जाओगे। ये क्यों मैं कह रहा हूँ सिक्सटीन नाइन ट्वेंटी के बाद आप हैरान हो जाओगे, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे ना सिक्सटीन नाइन ट्वेंटी के बाद जस्ट अ मिनट, सिक्सटीन एट फिफ्टी का सपोर्ट है और अगर वो चला गया तो स्ट्रेट अवे सिक्सटीन सिक्स थर्टी आ जाएगा। और ये नॉर्मली कैसे होगा, मार्केट दिन भर में नहीं करेगा, ये टोटली अगले दिन गैप डाउन ही मार्केट दे देगा। तो ये लेवल्स याद रखना, T one, T two, three बहुत इंटरेस्टिंग लेवल है। और ये मीन्स आप, मैं कहूँगा आप ये आवरली चार्ट का एनालिसिस है तो थोड़ा सा ध्यान रखना, ये 15 मिनट्स का नहीं है। इसका मतलब क्या है कि दो तीन दिन लगेंगे, कभी थर्सडे की एक्सपायरी भी जा सकती है ये सब लेवल्स आने के लिए। अप साइड में मैंने ऑलरेडी आपको ये कहा था सिक्सटीन टू हंड्रेड के ऊपर अगर आवरली क्लोजिंग होती है तो सिक्सटीन थ्री फिफ्टी आ सकता है। वेरी वेरी क्लियर nifty का एनालिसिस। अब 15 मिनट का एनालिसिस देखेंगे, कुछ शॉर्ट स्काल्प ट्रेड्स बनते हैं क्या? आ, यहाँ पे मैं कहूँगा कि एक चीज़ है ना, ये ट्रेंड लाइन को इतना इग्नोर मत करना, ये बहुत पावरफुल ट्रेंड लाइन है। सेवनटीन अगर समझो यहाँ पे आपको ग्रीन कैंडल दिखती भी है, ये 15 मिनट्स के ट्रेड बता रहा हूँ, और ये समझो सेवनटीन ज़ीरो सेवन ज़ीरो के आसपास 15 मिनट्स की कैंडल बनती है प्रॉपरली कल सुबह, ओके, तो मैं कहूँगा स्ट्रेट अवे आप सेवनटीन वन थर्टी फाइव का टारगेट पकड़ना, आएगा ही आएगा। उसके बाद में मैं गारंटी नहीं दूंगा, तो सिर्फ टी वन का ही मैं टारगेट आपको बताऊंगा और स्टॉप लॉस बहुत छोटा होगा, Very very close to this 17030 का stop loss. Okay, very very clear. ये 17070 की एंट्री, 17135 का टारगेट, फर्स्ट ही टारगेट, और स्टॉप लॉस 17030। अगर ऐसे नहीं हुआ और मार्केट समझो ये लो के नीचे अब क्लोज हुआ, ओके, सिक्स, ये लो क्या है 16970 के नीचे, 16970 के नीचे, तो सेम चीज़ जो आवरली में है वही यहाँ पे भी एप्लीकेबल होगी। और मैं कहूँगा ये बहुत बड़ा जोन है, तो ये ऑलरेडी मार्केट अच्छा खासा नीचे गिर गया है, तो आप स्ट्रेट अवे यहाँ पे नीचे की अटेम्प्ट मैं कहूँगा नहीं करना, या एक बार टेलीग्राम चेक करना, क्योंकि ये ऐसे गिर के लाइक 16 समझो 950 के आसपास गिर के वापस उठने के भी चांसेस है। तो ये एक सेकंड पॉसिबिलिटी है जो हो सकती है। जितने शॉर्ट्स बने हुए हैं कल थोड़े से मॉर्निंग में नीचे फेंक देंगे मार्केट को, बट उसके बाद में भी अच्छा खासा ऊपर का मुंह आ सकता है। तो ये दोनों पॉसिबिलिटीज़ है, तो थोड़ा सा आपको संभल के रहना चाहिए। ये टारगेट आप अटेम्प्ट कर सकते हो, बट ये 16.8 का जो नीचे का टारगेट है थोड़ा सा संभल के रहना, क्योंकि ओवरऑल अगर ग्लोबल मार्केट अच्छा रहा तो ये टारगेट कल के दिन में नहीं अचीव होगा। ओके, अब Bank Nifty के बारे में देखते हैं। Bank Nifty क्या बोल रही है। So bank Nifty also if you see multiple supports, बहुत ज़्यादा सपोर्ट्स है नीचे के लेवल पे, जहाँ पे Bank Nifty को अगर नीचे जाना है ना तो मैं कहूँगा स्ट्रेट अवे कल अगर Bank Nifty को नीचे जाना है तो स्ट्रेट अवे मैं कहूँगा थर्टी एट थाउजेंड टू हंड्रेड के नीचे खुलना चाहिए। अगर thirty eight thousand two hundred के नीचे खुलता है तो ही फिर bank Nifty thirty seven thousand nine hundred and forty के आसपास जाएगी। But most of the time होगा क्या, ये इधर से जाके इधर ऊपर जा सकती है। लॉन्ग बहुत अच्छे समय के लिए अगर आपको लेना है तो थर्टी नाइन के के बाद ही देखना। ओके, अगर यहाँ पे समझो बाउंस बैक मिल रहा है thirty eight thousand five hundred and seventy के आसपास, तो मैं कहूँगा टेलीग्राम चैनल एक बार चेक कर लेना, क्योंकि ये बहुत ट्रिकी बाउंस बैक है, नीचे भी आ सकता है ऊपर भी जा सकता है। तो मैं कहूँगा ये मैं यहाँ पे नहीं बताऊँगा। थर्टी नाइन के के ऊपर आप आराम से ले सकते हो। थर्टी नाइन टू हंड्रेड का पहला टारगेट और 39,500 का दूसरा टारगेट नीचे के लेवल पे ये दे दिया है। बट अगर ये जोन पे आके आपको ट्रेड करना है 38,500 के नज़दीक, ऊपर जाओ नीचे जाओ समझ में नहीं आ रहा है, मैं यहाँ पे नहीं बताऊंगा क्योंकि most of the time the analysis will be confusing. मैं आपको कहूँगा कि आप क्या करो तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, और आप देखोगे क्रूड नीचे गिर रहा है। इसके लिए Asian Paints, Berger Paints, Pidilites, जो भी कंपनीज जो ऑयल पे डिपेंड रहती है वो अच्छा खासा अभी भी पॉजिटिव में है। तो ये एक छोटा सा हिंट दे रहा हूँ कि आने वाले दिनों में अगर क्रूड ऐसे ही नीचे गिरते रहा तो एशियन पेंट नया नया हाई बनाते रहेगा। Keep a watch on products जो क्रूड जिसका इनपुट है। सो होप आपको ये एनालिसिस पसंद आया रहेगा। It was really fantastic. आज अच्छा खासा हमने कमाया। कल भी अगर आपको कमाना है तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलना। See you tomorrow and it was really fantastic. 10 बजे आ, जो प्रीमियर होने वाला है फाउंडेशन 2.2 का स्विंग ट्रेडिंग के लिए, उसको देखना मत भूलना। Thanks a lot and see you tomorrow.